Assalamu alaikum viewers, this is Bilal Qasim, your English mentor, and uh, it is our fourth lecture which is about should. अक्सर uh, ऐसा होता है कि हम uh, इस तरह के सेंटेंसेस सुनते हैं अपनी एवरीडे लाइफ में, जैसे तुम्हें मेहनत करनी चाहिए, तुम्हें सच बोलना चाहिए, तुम्हें झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमें उनकी मदद करनी चाहिए, ठीक है, हमें नया घर ख़रीदना चाहिए, या फिर अगर आपका फ़ोन पुराना हो गया है तो आपके फ्रेंड्स आपको एडवाइस करते हैं कुछ इस तरह से कि भाई तुम्हें नया फ़ोन ख़रीदना चाहिए और तुम्हें जो है मेहनत करनी चाहिए। और जैसे एग्ज़ाम्स हैं आपके छोटे भाई बहन के या फिर किसी के भी, तो हम क्या करते हैं उनको इस तरह के सेंटेंसेस कहते हैं कि भाई तुम्हें पढ़ लेना चाहिए, तुम्हें सोशल मीडिया यूज़ नहीं करना चाहिए, तुम्हें मेहनत करनी चाहिए, तुम्हें अपनी तैयारी करनी चाहिए एग्ज़ाम्स के लिए। तो कैसे बोलेंगे इस तरह के तमाम सेंटेंसेस अगर हम इंग्लिश में बोलना चाहते हैं तो वो हम बोल सकते हैं बआसानी इस स्ट्रक्चर, इस modal verb की मदद से। और ये क्या है? ये है should, ठीक है। इसका भी प्रोनाउंसिएशन जो है वो should है, यहाँ पर एल साइलेंट है, एल को प्रोनाउंस नहीं करेंगे, ठीक है। वेल uh, बढ़ते हैं आगे एग्जांपल्स की तरफ। जैसे कि मैं बता चुका हूँ उर्दू में ये सारे सेंटेंसेस uh, जो हम यूज़ करते हैं उनको हम कैसे इंग्लिश में बोल सकते हैं, उनको हम should की मदद से इंग्लिश में बोल सकते हैं। तो should को हम इस्तेमाल क्यों करते हैं? Should को हम इस्तेमाल करते हैं, we use it for general advice या फिर सजेशन, ठीक है, नसीहत। Should को हम इस्तेमाल करते हैं जनरल एडवाइस या फिर नसीहत करने के लिए। जब हम किसी और को नसीहत करते हैं जनरली, आम तौर पर जब हम किसी को किसी भी तरह की नसीहत करते हैं, उन तमाम नसीहतों को अगर हमें इंग्लिश में करना है तो वो हम should के ज़रिए से कर सकते हैं। जैसे आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए, आपको मेरी वीडियोस को लाइक करना चाहिए, ये भी नसीहत है, ठीक है। अब ये जनरल एडवाइस है। जनरल एडवाइस वो एडवाइस होती है कि भाई सामने वाला माने या ना माने वो उसकी मर्जी, आप सिर्फ एडवाइस कर रहे हैं, मतलब सजेस्ट कर रहे हैं, समझ आ रहा है भाई। तो इस तरह के सेंटेंसेस को इंग्लिश में हम should की मदद से बोल सकते हैं। तो कुछ एग्जांपल्स लिखी हुई हैं, उनको देख लेते हैं। जैसे कि फर्स्ट एग्जांपल है we should work hard, हमें मेहनत करनी चाहिए। जाहिर सी बात है किसी भी काम को हम तब तक नहीं कर सकते हैं जब तक हम उस काम में कोई मेहनत ना करें।
He should earn money. जैसे भाई आपका कोई फ्रेंड है और वो जो है कुछ कमाते हैं नहीं हैं और जब देखो तब आप पर बोझ बने हुए हैं, तो आप क्या कहेंगे उनको कि भाई he should earn money, उसे पैसे कमाने चाहिए। She should cook food, she should cook food, उसे खाना पकाना चाहिए। इसके अलावा और भी बहुत सारी एग्जांपल्स मैं आपको दे सकता हूँ और आप खुद भी जो है वो अपने जहन से सोच सकते हैं, जो हम अब हमारी एवरीडे लाइफ में इस तरह के सेंटेंसेस को यूज़ करते हैं। जैसे भाई अगर बारिश हो रही है तो भाई आपको छाता ले जाना चाहिए, ठीक। इसी तरह से और भी बहुत सारे एग्जांपल्स आप सोचकर बना सकते हैं, ठीक है। ये था हमारा should जो कि यूज़ होता है जनरल एडवाइस के लिए। इसकी उर्दू क्या होती है? उर्दू होती है चाहिए, मतलब उर्दू में ये जो सेंटेंसेस है चाहिए वाले, उन तमाम सेंटेंसेस को हम इंग्लिश में should के ज़रिए से बता सकते हैं।